हमें लोग शमशेर सिंह के नाम से पुकारते हैं। इस शहर में पुलिस से लेकर बदमाश तक सिर्फ हमारे ठेके की शराब पीते हैं और बदतमीज कहने वाले को हम इस तरह तमीज सिखाते हैं।
मालिक पर हाथ उठाता है, मालिक पर हाथ उठाता है।
Bollywood में भूरी आंखों वाले एक्टर तेज सप्रू को कौन नहीं जानता। तेज ने अपने करियर में 80 से भी ज़्यादा फिल्मों में विलेन का रोल निभाया है। वो चाहे 1989 में आई फिल्म त्रिदेव में अमरीश पुरी के बेटे गोगा का किरदार हो या 1994 में आई फिल्म मोहरा में गुंडे इरफान का, तेज सप्रू को लोग उनके विलेन के किरदारों की वजह से आज भी जानते हैं। तेज का जन्म 5 अप्रैल 1955 को मुंबई में हुआ था। इनके पिता का नाम डी के सप्रू और माता का नाम हेमावती है। डी के सप्रू एक जाने माने अभिनेता थे और तेज की मां हेमावती भी एक जानी मानी अदाकारा थी। तेज की बहन अभिनेत्री प्रीति सप्रू और स्क्रीन प्ले लेखक रीमा राकेश नाथ है, जो हिंदी और पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री में सक्रिय है। रीमा राकेश नाथ मोहब्बत और याराना जैसे फिल्मों के कहानी भी लिख चुके हैं। तेज सप्रू रिश्ते में द लेजेंड एक्ट्रेस rekha की जीजाजी लगते हैं। उन्होंने rekha की सबसे छोटी बहन धनलक्ष्मी से शादी की। तेज की एक बेटी भी है जिनका नाम है आकांक्षा। तेज सप्रू की दो बहनों में से एक बहन रीमा की शादी प्रोड्यूसर राकेश नाथ से हुई। उनके बेटे का नाम करण नाथ, जो कि तेज सप्रू के भांजे हैं। वहीं तेज सप्रू की एक और बहन प्रीति की शादी आर्किटेक्ट उपवन सुदर्शन अलुवालिया से हुई। उनकी दो जुड़वा बेटियां हैं जिनके नाम रिया और रिनी है। तेज सप्रू ने हिंदी फिल्म सुरक्षा से अपने Bollywood अभिनय शुरू किया था, जो वर्ष 1979 में रिलीज हुई थी। इसके बाद उन्होंने बहुत सारी फिल्मों में काम किया, जिसमें से फिल्म 20 साल बाद, त्रिदेव, कानून अपना अपना, अजूबा, विश्वात्मा, आदमी, संग्राम, मोहरा और गुप्त मशहूर है। Ramsay Brothers की सुपरहिट हॉरर मूवी पुरानी हवेली में उनके द्वारा निभाया गया विलेन विक्रम का किरदार लोगों को आज भी याद आता है। तेज की पिता डी के सप्रू, मां हेमवती और बहन प्रीति सप्रू सभी का हिंदी फिल्मों से ताल्लुक रहने के वजह से मानो के एक्टिंग उन्हें विरासत में मिली थी। Bollywood के मशहूर विलेन जीवन उनके चाचा जी है। तेज सप्रू की दिलचस्पी पहले एक्टिंग नहीं बल्कि क्रिकेट और बैडमिंटन में थी। एक इंटरव्यू में तेज सप्रू ने बताया था कि जब वो शूटिंग पर जाते थे तो उनका मन स्पोर्ट्स में ही लगा रहता था। एक दिन उनके पिताजी ने कहा, रविकांत नगाइच ने फिल्म सुरक्षा के लिए एक हीरो ढूंढ रहे हैं। एक हीरो mithun है, दूसरा हीरो नहीं मिला, तू जाके उनसे मिल ले। फिर मैं अपने जीजा राकेश नाथ के साथ नागाइच साहब से मिलने गया। डायरेक्टर ने मुझे दूर से देखते ही बोले कि यही होगा मेरे फिल्म का हीरो। वहीं से एक्टिंग का सफ़र शुरू हो गया। तेज सप्रू के बयान के मुताबिक एक दो फिल्म में हीरो बनने के बाद मुझे विलेन बनने का ऑफर आने लगा। 1979 जून में फिल्म सुरक्षा रिलीज हुई और अक्टूबर में पिताजी की तबीयत खराब हो गई। मैं पिता के पास रहने लगा। उन्हें कैंसर हो गया था। उनका ऑपरेशन हुआ और वो घर आ गए। एक दिन वो मुझसे कहा, आज रात तेरी फिल्म देखने चलूँगा। उस दिन 20 अक्टूबर था। हम दिवाली पूजन के लिए बाहर गए थे। घर लौटे तो पिताजी के सांस बंद हो चुकी थी। पिताजी के देहांत के बाद फैमिली की जिम्मेदारी तेज के कंधे पर आ गई। उस समय उन्हें फिल्म में पैसा बहुत कम मिलता था और उनका परिवार काफ़ी बड़ा था, इसलिए उस समय तेज को जो भी रोल मिले वो वही निभाते चले गए। ज़्यादातर उन्हें खलनायक या विलेन के ही रोल मिलते थे। तेज के पिताजी उनकी पहली फिल्म सुरक्षा नहीं देख पाए, उसका मलाल तेज सप्रू को आज भी है। चाहे तीन माले से गिरना हो या आग में कूदना या तेज से गाड़ी भगाना, तेज सप्रू अपने एक्शन खुद करते थे। वो कभी भी बॉडी डबल का इस्तेमाल नहीं किए। तेज सप्रू के कहने के मुताबिक मैंने आज तक हर मूवी में खुद एक्शन किया। सबसे बड़ी बात यह है कि तेज सप्रू इंडस्ट्री का एक लौता एक्टर है जिन्होंने तेरह अलग-अलग भाषाओं में फिल्में की है। उन्होंने प्रेम चोपड़ा, परेश रावल, गुलशन ग्रोवर, राजा मुराद सबके बेटे का रोल किया। क्योंकि वो लोग सफ़ेद बाल लगा के खड़े हो जाते थे और लगभग तेज के हम उम्र होने के बावजूद भी उन्हें उनका बेटा बनना पड़ता था। इसलिए गुस्से में आकर तेज ने कुछ दिनों के लिए हिंदी फिल्म से संन्यास ले ली। उनके बयान के मुताबिक अब टेलीविज़न इंडस्ट्री काफ़ी बड़ी हो गई है, मुझे यहाँ अच्छे रोल मिल रहे हैं, मैं कैरियर से पूरी तरह खुश हूँ। तेज सप्रू अभी फिल्म में थोड़ा कम ही नज़र आते हैं। वो अपने पूरे ध्यान छोटे पर्दे या टेलीविज़न पे लगाए हुए हैं।